हम अपनी लाइफ में कई तरीके के लोगों से अटैच होते हैं। हम उन लोगों से बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं जो कि हमारे बहुत ज़्यादा ख़ास होते हैं या बहुत ज़्यादा करीब होते हैं। ये अटैचमेंट कई तरीके के होते हैं, जैसे कि कभी-कभी हमें किसी पर्सन से अटैचमेंट हो जाता है, कभी हमें किसी चीज़ से अटैचमेंट हो जाता है, कभी अपने आसपास की जगहों से अटैचमेंट हो जाता है, या फिर हम जो काम करते हैं उससे ही हमें बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो जाता है। जब अटैचमेंट ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो हमें प्रॉब्लम भी देने लगता है। तो कैसे हम अटैचमेंट से एक हद तक दूरी बनाकर रख सकते हैं, कैसे हम डी अटैचमेंट हो करके अपनी लाइफ को जी सकते हैं, आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। हाय एंड welcome, मैं हूं प्रीति। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं। हम अपनी लाइफ में कुछ लोगों से इमोशनली बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं। हम जिनसे बहुत ज़्यादा इमोशनली अटैच होते हैं उनके लिए हम कभी-कभी परेशानी भी बनने लगते हैं। जहाँ पर इमोशनली अटैचमेंट बहुत ज़्यादा होता है वहाँ पर प्रॉब्लम्स भी आने लगती हैं। हम खुद भी परेशान रहते हैं और हम दूसरों को भी परेशान करते हैं। ऐसा हम चाहते नहीं हैं, बट जाने या अनजाने हम उनकी लाइफ में प्रॉब्लम भी क्रिएट करने लगते हैं। जिनके साथ हमारा रिलेशन बहुत ख़ास होता है, जो हमारे बहुत करीब होते हैं, उस रिलेशन के साथ या उन लोगों के साथ ऐसा होने लगता है। इसी अटैचमेंट की वजह से हम उनसे बिल्कुल भी दूर नहीं रह पाते हैं, हम उनसे बिल्कुल भी दूरी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, बिल्कुल भी स्पेस हम नहीं देते हैं और इसी वजह से फिर रिलेशन में इरिटेशन भी पैदा होने लगता है। इरिटेशन की वजह से फिर हमारे रिलेशन पर भी असर होने लगता है। इरिटेशन की वजह से ही डिफरेंसेस आने लगते हैं, उसी की वजह से डिस्प्यूट होता है। फिर भी हम उनसे दूर बिल्कुल नहीं रहना चाहते हैं, फिर भी हम उनसे अटैच रहते हैं। ना तो हम उनसे दूर रह पाते हैं और ना ही हम उनके साथ रह करके ही खुश रह पाते हैं। कोई भी रिलेशन हो उसमें स्पेस की ज़रूरत होती है। हर रिलेशन में थोड़ा सा डिस्टेंस होना ज़रूरी है, थोड़ा सा डिटैचमेंट हो करके अपनी लाइफ को जीना ज़रूरी है। एक्चुअली डिटैचमेंट का मतलब क्या है ये कोई जानता ही नहीं है। डिटैच हो करके अपनी लाइफ को जीने का सही मतलब क्या है ये कोई नहीं जानता है। डिटैचमेंट का मतलब ये नहीं है कि आप सब कुछ छोड़ करके कहीं चले जाएं। डिटैचमेंट का मतलब ये भी नहीं है कि आप किसी से मतलब मत रखिए। डिटैचमेंट का मतलब ये है कि आप सबके साथ रह करके भी फ्री हो, आप किसी भी चीज़ से बंधे ना हो, आपको फ्रीडम हो और आप दूसरों को भी फ्री रखें। डिटैच होने के लिए आपके आसपास जो चीज़ें हो रही हैं उस चीज़ को आप ऐसे देखना स्टार्ट करिए जैसे कि जो चीज़ें हो रही हैं वो सच नहीं हैं। आप ऐसे देखिए जैसे कि आप कोई प्रोग्राम देख रहे हैं या कोई मूवी देख रहे हैं जो कि सच नहीं है। जब आप इस तरीके से देखना स्टार्ट करते हैं तो उस चीज़ से आपका अटैचमेंट नहीं होता है। जब हम किसी चीज़ से अटैच होते हैं तो हम उस चीज़ से प्यार नहीं करते हैं, फिर हम उस चीज़ से सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्ट होते हैं। हम सिर्फ अपनी खुशी के लिए उस पर्सन के साथ रहते हैं। हम ये नहीं देखते हैं कि वो पर्सन हमारे साथ रहना चाहता है या नहीं रहना चाहता है।
उसकी खुशी किस में है, इस चीज़ के बारे में हम नहीं सोचते हैं। हम सिर्फ यही मानते हैं कि हमें साथ रहना चाहिए क्योंकि हमारा रिलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा क्लोज़ है। हम ये नहीं देखते हैं कि सामने वाले की खुशी किस में है, वो किस तरीके से ज़्यादा खुश है। जब हमें किसी की परवाह होती है तो हम उसके बारे में सोचते हैं, हम उसकी खुशी के बारे में सोचते हैं, हम अपनी खुशी या अपने बारे में नहीं सोचते हैं। हम वही चीज़ें करते हैं जिसमें कि वो खुश है, उसके ऊपर किसी भी तरीके का कोई भी बर्डन नहीं डालते। तो हम अपने मतलब या अपनी खुशी को एक साइड रखते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि कहीं हम उसकी किसी भी प्रॉब्लम का रीज़न तो नहीं है। ज़रूरत से ज़्यादा अटैचमेंट या फिर सिर्फ रिलेशन के नाम पर किसी को अपने साथ बांध करके रखना, ये सिर्फ प्रॉब्लम को ही क्रिएट करता है। इससे हम खुद भी प्रॉब्लम को फेस करते हैं और दूसरे लोग भी प्रॉब्लम को फेस करते हैं। इससे हमारे रिलेशन भी ख़राब रहते हैं और हम हमेशा ही परेशान रहते हैं। तो थोड़ा सा डिटैच रहें, डिटैच हो करके अपनी लाइफ को जीना स्टार्ट करिए। डिटैच होने का मतलब ये नहीं है कि आपको किसी से प्यार नहीं है। डिटैच की मीनिंग ये है कि आपको सही मायने में किसी की परवाह है। जब हम थोड़ा सा डिस्टेंस या थोड़ा सा डिटैच हो करके अपनी लाइफ को जीते हैं तो जो लोग हमारे बहुत ज़्यादा ख़ास होते हैं, बहुत ज़्यादा करीब होते हैं, वो लोग फिर हमारी परवाह ज़्यादा करने लगते हैं। उनके साथ हमारे रिलेशन भी काफ़ी अच्छे रहते हैं। फिर वो चाहे हमसे दूर हो या हमारे पास हो, वो हमारी ज़्यादा परवाह करने लगता है। जब हम दूसरों पर बोझ नहीं बनते हैं या फिर हम दूसरों की किसी भी प्रॉब्लम की वजह नहीं बनते हैं या फिर हम अपने आप को दूसरों से अलग रख करके उनके बारे में सोचते हैं, तो ये चीज़ें जो हैं वो डिटैचमेंट कहलाती हैं और इसी से हम खुश रहते हैं और इसी से दूसरे लोग भी खुश रहते हैं। तो आज से ही डिटैच रहने की प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए। अपनी लाइफ को अपने अकॉर्डिंग जिए और दूसरों को उनकी लाइफ को उनके अकॉर्डिंग जीने दीजिए।